प्यारे बच्चो आज हम पाच्वी कक्षा हिंदी का पाठ दो लाल्ची कुत्ता पड़ेंगे और समझेंगे एक कुत्ता जो बहुत लाल्ची भाग चला लेकर रोटी यानि एक कुत्ता जो लाल्ची था उसे रास्ते में एक रोटी पड़ी मिली और वो उसे लेकर भागा पड़ी रास्ते में उसके एक नदी बहुत जो थी छोटी जब वो रोटी लेकर भागा तो उसके रास्ते में एक नदी पड़ी जो छोटी थी जाने को उस पार नदी के रखा था पतला पट्रा उस नदी को पार करने के लिए नदी पर एक पतला पट्रा यानि लकड़ी का एक टुकड़ा रखा था संबल संबल कर चलना पढ़ता वरना था पूरा खत्रा उस नदी को पार करने के लिए उस पतले पट्रे पर से संबल संबल कर चलना पढ़ता था वरना नदी में गिरने का खत्रा था पानी में देखा एक कुटा उसके जैसा था जो दिखता यानि उस कुटे को पानी में अपना अक्स नजर आया चोसी की तरह दिखाई देता था उसके जैसी मुँँ में रोटी दिख रही थी मोटी मोटे और उस कुट्टे के मूल में भी उसे रोटी दिखाई दी कैसे रोटी उसकी पाऊं उसका हिस्सा भी हतियाऊं तो लालची था, सोचने लगा कैसे मैं उसकी रोटी पाऊं और उसका उस कुट्टे से वो रोटी भी आशिल करना भौका सोच बेभानी में, रोटी जा गिरी पानी में जैसे ही उसने बगएर सोचे समझे, बेभानी में यानि बगएर सोचे समझे, उसकुट्टे से रोटी हासिल करने के लिए उसे भौका, उसके मुँ में जो रोटी थी वो भी पानी में जा गिरी भौचक का सा लगा देखने, खड़ा रहा मुँ बाए अब कुट्टा हैरान परेशान भौचक का सा यानि हैरान परेशान हो गया कुट्टा और मुँ खोले खड़ा रहा बच्चो इसको कभी न भूलो, लालच बुरी बलाए बच्चो इसको कभी न भूलो, लालच बुरी बलाए यानि बच्चो लालच बुरी बलाए इस बात को कभी न भूलो